हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं intraday trading strategy based on ABCD pattern. आपने शायद इस पैटर्न का नाम नहीं सुना होगा, लेकिन ये काफ़ी सिंपल और यूनिक पैटर्न है जिसके बेसिस पे आप आसानी से इंट्राडे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं और यहाँ से आप प्रॉफिट भी बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो प्रॉफिट मिलने वाला है उसमें रिस्क बहुत कम ज़्यादा रहता है और हमें रिवॉर्ड अच्छा खासा मिलता हुआ दिखता है। तो कम रिस्क वाला इंट्राडे स्ट्रेटजी हमने यहाँ पे आपके लिए खोज के लाया है और इसको हमने नाम दिया है ABCD pattern. ये बहुत इंटरेस्टिंग सा आपको ट्रेडिंग स्ट्रेटजी देखने को मिलेगा। तो चलिए सीखते हैं कि ABCD pattern के बेसिस पे हम इंट्राडे स्ट्रेटजी कैसे फॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका आईसीआईसीआई बैंक का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। आप इसको चाहो तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम में भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, लेकिन 15 मिनट के टाइम फ्रेम में इंप्लीमेंट करोगे तो ज़्यादा एक्यूरेसी देखने को मिलेगा और 15 मिनट के टाइम फ्रेम के बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं। 15 मिनट के टाइम फ्रेम को लेके आपको इंट्राडे में ट्रेड करने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तो टाइम फ्रेम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, 5 मिनट या 15 मिनट आपके ऊपर है। लेकिन जो स्ट्रेटजी हम बताने जा रहे हैं उसको जिस तरीके से बता रहे हैं उसी तरीके से आपको इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे जो हम आपको ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताएंगे बेस्ड ऑन ABCD pattern, तो हम एक एक पॉइंट करके आते हैं। सबसे पहले पॉइंट ए पे आते हैं। पॉइंट ए आपको यहाँ से दिखेगा जहाँ से अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ है, यानी सबसे पहले हमें एक जबरदस्त अप ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है जहां पे हमें क्या दिखना चाहिए, एग्रेसिव बाइंग हमें दिखना चाहिए, यानी एग्रेसिव बायर्स यहाँ पे एंट्री करना चाहिए और उसके कारण से जबरदस्त अप ट्रेंड दिखना चाहिए। That means to A for aggressive buyers का एंट्री होना चाहिए सबसे पहले। और इस एंट्री में और इस अप ट्रेंड में हम क्या करेंगे, एंट्री नहीं लेंगे। आपको इस अप ट्रेंड में एंट्री नहीं लेना, यहाँ पे आपको नो एंट्री वाला बोर्ड लगा देना, यहाँ पे हमें एंट्री नहीं लेना। अब आप सोच रहे होंगे कि ये अप ट्रेंड तो खत्म हो जाएगा, हम एंट्री कब लेंगे, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। बस इस पैटर्न का यही खासियत है कि आपको ये रिस्क कम देगा और आपको रिवॉर्ड अच्छा खासा देगा, और जहां पे चांसेस ज़्यादा रहेंगे प्रॉफिट बनने के वहीं पे आपको एंट्री करने का मौका देता है। तो सबसे पहले हमें ए से क्या आइडेंटिफाई करना, एग्रेसिव बायर्स आइडेंटिफाई करना, और उसके बाद प्राइस आपका अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाना चाहिए। अब उसके बाद क्या होना चाहिए, अपसाइड मूव जहां पे रुकेगा वहां पे हमारा बी पॉइंट बन जाएगा, यानी बी फॉर ब्रेक, यानी अपसाइड मूव पे ब्रेक लगना चाहिए, वो हमारा बन जाएगा बी पॉइंट। तो देखिए यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे अपसाइड मूव पे ब्रेक लग गया, तो ये हमारा क्या बन गया, बी पॉइंट। अब हमारा आता है सी पॉइंट। तो इसके बाद हमें क्या देखना चाहिए, सी फॉर होगा आपका यहाँ पे कंसोलिडेशन, यानी उसके बाद हमें कंसोलिडेशन देखना चाहिए, यानी प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में दिखना चाहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता हुआ दिख रहा है, यानी यहाँ पे हमारा सी पॉइंट भी कंप्लीट हो गया, कंसोलिडेशन भी कंप्लीट हो गया। अब आप सोच रहे होंगे हमने यहाँ पे ट्रेड में एंट्री लिया ही नहीं, अब हमें सी पॉइंट के बाद एंट्री लेना है। अब इस कॉन्सेप्ट को समझिए कि यहाँ पे हमें एंट्री क्यों लेना है। अब देखिए यहाँ पे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा, यहाँ पे बहुत तेजी से प्राइस अपसाइड की तरफ जाता है, बहुत सारे लोग एंट्री नहीं कर पाते या बहुत सारे लोग इसको लेट आइडेंटिफाई करते हैं। तो आपने अगर इसको सही टाइम पे आइडेंटिफाई कर लिया तो एंट्री ले सकते हैं, लेकिन अगर आप जरा सा भी लेट हो गए तो यहाँ पे आपको एंट्री नहीं लेना है, क्योंकि आगे भी मौका मिलेगा एंट्री लेने का। अब जो भी लोग यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे भी एंट्री लिए होंगे वो क्या करेंगे, इस लेवल पे जाने के बाद वो क्या करेंगे, मार्केट से एग्जिट करेंगे, यानी यहाँ पे सबसे पहले मार्केट से एग्जिट करेंगे। अब जब मार्केट से अगर वो एग्जिट करते हैं तो प्राइस को नीचे आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे प्राइस आपका नीचे नहीं आ रहा है। अगर यहाँ से प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट होगा तो ये हमारा ABCD pattern complete नहीं होगा, फिर हम उसको वहीं पे छोड़ देंगे। तो प्राइस आपका नीचे नहीं आ रहा, that means to यहाँ पे एंट्री भी हो रहा है सेम फ्रीक्वेंसी में सेम क्वांटिटी, मतलब जो कमजोर लोग हैं जिनको मार्केट के ऊपर भरोसा नहीं है वो निकल रहे हैं, और जिनको मार्केट के ऊपर भरोसा है वो यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं। मतलब अब अगर यहाँ से ब्रेकआउट आता है तो ये आपका भरोसेमंद ब्रेकआउट होगा, क्योंकि जिनको मार्केट पे भरोसा है वो पार्टिकुलर लोग यहाँ पे एंट्री करते हुए दिख रहे हैं। तो इसके पीछे कॉन्सेप्ट यही है कि हमें भरोसेमंद अपसाइड मूव चाहिए, और वो भरोसेमंद अपसाइड मूव किसके दम पे आएगा, भरोसेमंद बायर्स के दम पे आएगा। इसलिए यहाँ पे हम इस लेवल पे एंट्री करेंगे। अब जैसे ही यहाँ पे जो आपका हाई बना वो आपका रेजिस्टेंस लाइन बन जाएगा और जो लो बना वो सपोर्ट लाइन बन जाएगा, यानी हम इस बीच में छोटा सा रेजिस्टेंस लाइन और सपोर्ट लाइन को आइडेंटिफाई कर लिया। अब जैसे प्राइस इसके ऊपर निकला है यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा बाई साइड की तरफ, और उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way upside की तरफ गया। ये अपसाइड मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहेगा। आप चाहो तो प्रीवियस स्विंग हाई के बेसिस पे यहाँ इसके करीब आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो या फिर यहाँ पे भी आप निकल सकते हो। जहां पे आप एग्जिट करोगे वो हमारा बन जाएगा D point, D for that means to done, जो हमने ट्रेड इनिशिएट किया उसको डन कर देना। तो इस तरीके से हमारा बन गया ABCD pattern. A for आपका हो गया एग्रेसिव बाइंग, बी फॉर हो गया कि जब प्राइस अप ट्रेंड में जा रहा है एग्रेसिव बाइंग के बाद उस पर ब्रेक लगना चाहिए, सी फॉर कंसोलिडेशन और D for that means to done, यानी सारा कुछ यहाँ पे काम मेरा खत्म हो गया। तो ये काफी सिंपल सा स्ट्रेटजी है। जैसे यहाँ पे देखिए अप ट्रेंड, कंसोलिडेशन, अप ट्रेंड में ब्रेक लगा, उसके बाद कंसोलिडेशन आया, फिर यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, तो यहाँ पे हमारा एंट्री होगा, फिर यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा। तो ये सिंपल सा ABCD पैटर्न है जिसके बेसिस पे हम आसानी से इंट्राडे ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरा एग्जांपल बताते हैं, उससे आपको और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पे अब हम आ गए रिलायंस इंडस्ट्री के 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे भी देखिए, सबसे पहले ए यहाँ पे बना है, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या दिखा, यहाँ पे हमें दिखा है एग्रेसिव बाइंग, और एग्रेसिव बायर्स ने एंट्री किया, उसके कारण से प्राइस आपका जबरदस्त अपसाइड मूव दिखाया है। और प्राइस अपसाइड मूव पे जाके यहाँ पे ब्रेक लग गया, ये हमारा बन गया बी पॉइंट, जहाँ पे क्या लगा, जहाँ पे ब्रेक लगता हुआ दिख गया है। और जैसे इस पॉइंट को हमने मार्क कर दिया, ये हमारा बन गया रेजिस्टेंस लाइन, ये बन गया हमारा सपोर्ट लाइन। और यहाँ पे ये हमारा बन गया सी पॉइंट, क्योंकि यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, यहाँ पे हमें देखने को मिला कंसोलिडेशन। तो देख सकते हैं किस तरह के सिस्टमेटिक तरीके से हमारा ABCD पैटर्न कंटिन्यू हो रहा। और यहाँ पे हमने मार्केट के डिफरेंट फेजेस को आइडेंटिफाई करें। कंसोलिडेशन को आप काफी हद तक बोल सकते हैं कि ये आपका एक्युमुलेशन जोन भी है, यानी यहाँ पे बड़े-बड़े लोग मार्केट को एक्युमुलेट करें, मार्केट में एंट्री करें, इसलिए निगेटिव वॉल्यूम या फिर कुछ भी आने के बाद प्राइस आपका नीचे नहीं गिरना चाहिए। उसके बाद जैसे ब्रेकआउट मिलेगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ। फिर प्राइस आपका ऑल the way ऊपर गया, जैसे यहाँ पे आपका रेंज पकड़ा, हम यहाँ पे अपना डी पॉइंट ला देंगे, यानी हमारा ट्रेड हो गया डन। तो इस तरीके से हमारा बन गया A B C D pattern. तो देख सकते हैं कितनी आसानी से हमने A B C D pattern को आइडेंटिफाई कर लिया है। तो अगर आपको इस तरीके से और डिफरेंट पैटर्न के बारे में स्टडी करना है और आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, तो इसके ऊपर हमने एक कोर्स डिजाइन किया जहां पे हमने टेक्निकल एनालिसिस में बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सब कुछ डिस्कस किया, आप वो देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे जाके आप हमारा मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए। और इसके अलावा आपको फ्यूचर ऑप्शंस का भी एक कंप्लीट बेसिक ट्यूटोरियल मिल जाएगा, जहां पे आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक पूरा चीज़ बताया जाएगा। और स्टॉक मार्केट का भी आपको कंप्लीट गाइडेंस मिल जाएगा, वहां पे भी हमने बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक कवर किया है। और हमने इस तरीके से कवर किया है कि आप उसको देख के, उन सबको देख के आप यहाँ पे स्टॉक मार्केट में अपना कैरियर भी बना सकते हैं। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए, अगर आपको पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और सारा एग्जाम्पल देखते हैं जिससे आपका ये कॉन्सेप्ट और क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाए और कोई कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे हम आ गए टीसीएस के 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। अब देखिए यहाँ पे हम दिग्गज दिग्गज स्टॉक्स ले रहे हैं जिसमें हमें आसानी से ये सारा कुछ देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे देखें इसके बाद एग्रेसिव बायर्स आए, ये ये हमारा ए पैटर्न हो गया। अब हम इसको डिटेल से नहीं लिख रहे हैं, ए फॉर आप समझ ही गए होंगे, एग्रेसिव बायर्स एंट्री किए हैं। उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way ऊपर गया, यहाँ पे अप ट्रेंड पे ब्रेक लग गया, तो ये हमारा बन गया बी पॉइंट। अब यहाँ पे हमें कंसोलिडेशन दिखना चाहिए, कंसोलिडेशन दिखा तो ये हमारा बन गया सी पॉइंट। अब यहाँ पे जैसे प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला, ये रेजिस्टेंस बन गया, ये सपोर्ट बन गया, यहाँ पे हमारा बन जाएगा एंट्री। उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way ऊपर साइड की तरफ गया, इंट्राडे में हमें ट्रेड लेना, तो सेम डे क्लोजिंग के टाइम हम क्या कर देंगे, डन कर देंगे, हमारा बन जाएगा डी पॉइंट। तो देखिए इस तरीके से कुछ नहीं करना है, बस आपको एग्रेसिव बायर्स का एंट्री फाइंड करना है। वो फाइंड करने के बाद आपको अप ट्रेंड आइडेंटिफाई करना, अप ट्रेंड पे कहाँ पे ब्रेक लगा वो देखना है। उसके बाद कंसोलिडेशन आना चाहिए, कंसोलिडेशन आया फिर हम यहाँ पे बाय साइड की तरफ एंट्री लेंगे। तो एंट्री पे ध्यान देना चाहिए कि यहाँ पे हमें कंसोलिडेशन दिखना चाहिए। अब हमें इसके बेसिस पे कब ट्रेड नहीं लेना ये भी समझने की जरूरत है। अगर यहाँ पे हमें कंसोलिडेशन नहीं दिखा, अगर अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड चलते ही जा रहा, तो हमें ज़बरदस्ती का कंसोलिडेशन नहीं फाइंड करना, तो यहाँ पे हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना। पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा, अगर कंसोलिडेशन हमें मिल भी जाता है, लेकिन कंसोलिडेशन के बाद अगर ये आपका नीचे साइड की तरफ प्राइस मूव करता है तो भी हमें यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है। हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अप साइड की तरफ ही ट्रेड लेना है, इसलिए सारे एग्जाम्पल में आपको अप साइड की तरफ ही ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले अगर हमें अप ट्रेंड में कहीं भी रुकावट नहीं देखने को मिलता है, उसमें ब्रेक नहीं लगता है, तो हमें ट्रेड नहीं लेना। अगर ब्रेक लग जाता है, कंसोलिडेशन आ जाता है, उसके बाद नीचे साइड की तरफ ब्रेकडाउन देता है, तो हमें ट्रेड नहीं लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ पे ट्रेड ही ले सकते हैं। बस दो कंडीशन में आपको ट्रेड नहीं लेना है। सो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि हम इस तरह के वीडियो आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे। और वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करके इनकरेज जरूर कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।